नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं news1today. आइए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। रिटायर होने के बाद जजों को राजनीति में जाना चाहिए या नहीं, पूर्व CJI चंद्रचूड़ ने दिया जवाब। देश में अक्सर इस मुद्दे पर चर्चा होती है कि क्या पूर्व जजों को राजनीति में शामिल होना चाहिए या नहीं। हाल ही में सवाल पूर्व CJI डीवाई चंद्रचूड़ से भी पूछा गया। इस सवाल का जवाब देते हुए कहा कि हमारा समाज रिटायर न्यायाधीशों को भी न्याय प्रणाली के संरक्षक के रूप में देखता है। उनकी लाइफस्टाइल समाज के कानूनी सिस्टम के मुताबिक होनी चाहिए। संविधान एट द रेट पिचहत्तर कॉन्क्लेव बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि हर जजों को तय करना होता है कि रिटायरमेंट के बाद उनके द्वारा लिए गए फैसले उन लोगों पर असर डालेगा या नहीं जो न्यायाधीश के रूप में उनके द्वारा किए गए काम का मूल्यांकन करते हैं। डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि पैंसठ साल की उम्र में वो ऐसा कोई काम नहीं करना चाहते जिससे उनके काम या न्यायपालिका की साख पर सवाल खड़े करें। हालाँकि उनका उद्देश्य राजनीति में प्रवेश करने वाले पूर्व जजों पर आरोप लगाना नहीं है। उन्होंने कहा कि न्यायाधीश भी आम नागरिक हैं और उन्हें भी अन्य नागरिकों के समान अधिकार प्राप्त है, लेकिन समाज उनसे उच्च आचरण की अपेक्षा करता है। लोग बीस सेकंड का वीडियो देखकर राय बना लेते हैं। डीवाई चंद्रचूड़। पूर्व CJI ने कहा कि जजों को ट्रोलिंग से बहुत सावधान रहना होगा। ट्रोलर्स कोर्ट के फैसलों को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। लोकतंत्र में कानूनों की वैधता तय करने की पावर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को सौंपी गई है। डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि आजकल लोग यूट्यूब और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देखे 20 सेकंड के वीडियो के आधार पर राय बना लेते हैं। यह बहुत बड़ा खतरा है। CJI पद से रिटायर होने के बाद क्या कर सकते हैं चंद्रचूड़? 10 नवंबर को डीवाई चंद्रचूड़ CJI के पद से रिटायर हुए थे। कयास लगाया जा रहा है कि पूर्व CJI न्यायाधिकरणों में कोई भूमिका ग्रहण कर सकते हैं। डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा था कि कानूनों के तहत सेवानिवृत्त न्यायाधीशों को राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण यानी एनजीटी, दूरसंचार विवाद निपटान एवं अपीलीय न्यायाधिकरण और राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग जैसे कई न्यायाधिकरणों में काम करना पड़ता है। इन न्यायाधिकरणों के समक्ष आने वाले मामले बेहद अहम होते हैं। इन पर सुनवाई करने के लिए ईमानदार और विशेषज्ञ लोगों की जरूरत होती है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए news1today.